पानी गदला पानी साप और शब्बाब करने के तरीके देखे थे आईए हम देखते हैं बेदर पानी किसे कहते हैं जिस पानी को पीने से हमारी सेर पर कोई गदरान नहीं होता ऐसे पानी को बेदर पानी कहते हैं पानी गदला साप और शब्बाब करने के तरीके हमने देख चुके हैं क्या वाकी में ये पानी बेदर हो गया नहीं बताईए तो बला बरसाथ का पानी नदी में मिल जाता है तो क्या पानी पीने के लाएं है नहीं इसी तरीके से आप किसी जगे सैर या पिकनिक के लिए गए और वहां के जरने या कोई के पानी में हुआ आ रहे हो तो तुकिया आपको पानी का पीने के पीने के पीने के लिए पीने के लिए पानी होना जरूरी है क्योंकि खालिस पानी में जायका नहीं होता पानी में अगर बुव आए बद बुव आए या पानी रंगदा हो तो हम पानी नहीं पी पीई तो इससे हमारी का खत्रा लाफ हो सकता है इसलिके जानदार आइए मसीद मालूमात देख सकते हैं इस तरीके से जो है इने चर्णुरुबा गाहओ में खुर्दबीन के से जरीए देखा हिया सकता है अगर हम रत्ती बराबर दई का रिशाज का पतरा ले और खुरुदबीन की पतीपर रहे और उसे हम देखे तो हमको खुरडवीन के जानदार दो किसमों के यह एक नुकसा नध और फाइदेवन है कुछ दोच से जो है वह उसमें तबिल हो पेक्ट्रिया उसमें लुकसा नगीं बानी हवा मिट्टी जर्डा इनों में पाली के अंदर इस वक्त हम क्या करेंगे इस पाली को गरम करेंगे उसे जोज देंगे और उसमें जो मौजूद जराशिम है उस जराशिम को हम खत्म करेंगे पाड़े को जोश देने से और गरम करने से उसमें महजुद जो कुर्दविनी चांदर होती है वो खत्म हो जाती है प्यारे बच्छों अब बताईएं तो हला अम्मी ने हमें बादार से जो है अम्मी ने जीरा राया अब जीरे में रहत किर गई तो आप अम्मी को किस तरह से तो क्या करना है बच्चों की परतन में उसमें पानिो इस में जीरा डाल देना अब जीरा आ 대한 जाल देंगे हम तो क्या होगा कि जीरा पाणि शत्मने हम पानि पानी किस तरह सी क्या यहाता है उसको किस तरह से इस्तेमार हम पीएंगे तो हमारी सहथ पर भीमारी के दाशुरत नहीं होगे और पानी को पेजर करके नहीं पिया तो हम भीमारी पड़ सकते हैं तो पानी के अंदर मौजुद जराशिम होते हैं जो जांदर होते हैं उनको उस पानी को जोज देकर हमने करम करके पीना चाहिए इससे अमारे सहर हम पर पुरा असार नहीं पड़ा तो हम तंजुरूस तो रह सकते तो प्यारे बच्छे हमने बहुत सारी इसकी सबक से तो आप आप जो है मानुमान किस सिकी जो आपने अपनी बैयां देंके अपने क्लास्टिजर को बताएं खुदा आपीस